Friends, आज का जो वीडियो है वो emmc recovery के ऊपर है और आज हम rt809f से सिक्योर CRT के ज़रिए emmc recovery करेंगे। फ्रेंड्स, वीडियो लंबा बन गया है लेकिन इसमें बहुत ही काम का इन्फॉर्मेशन है। अगर आप लास्ट तक वीडियो देखते हैं तो काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा आपको सॉफ्टवेयर के बारे में। इस बोर्ड में जो सॉफ्टवेयर लग के आता है वो एचडी का रहता है और बोर्ड नंबर से भी आपको पता चल जाता है। आप एलबीडीएस का पेयर भी देख के कंफर्म कर सकते हैं कि एचडी है या फुल एचडी है। आप बोर्ड नंबर देख रहे हैं यहाँ पे। rt809f से रिकवर करेंगे सिक्योर CRT के ज़रिए। तो फ्रेंड्स, ये इसके साथ का आया हुआ रिमोट है। फ्रेंड्स, अब थोड़ा सा मैं अपने बारे में इंफॉर्मेशन दे दूँ आप सबको, उसके बाद वीडियो कंटिन्यू करेंगे। Hello friends, zm electronics and institute में आप लोग का हार्दिक स्वागत है। फ्रेंड्स, मैं LCD LED TV trainer Zaheer Khan Mumbai से। अगर आप सब LCD LED TV repair की ट्रेनिंग लेना चाहते हैं बेसिक से लेकर एडवांस लेवल तक की, तो आप मुझसे दिए हुए नंबर पर संपर्क करें। ट्रेनिंग का डेमो एक छोटा सा मैं आपको दिखा रहा हूँ।
हाँ, बीजीएच। बीजीएच जो है आपका 20 से 32 होता है और बीजीएचपी अगर वहीं पे लिखा है या बीजीएचएम तो वो 20, 22 या 24 वोल्ट भी हो सकता है। ज्यादा से ज्यादा आप।
फ्रेंड्स, अगर पैनल और सॉफ्टवेयर की अच्छे से एडवांस लेवल की ट्रेनिंग लेना चाहते हैं आप लोग तो मुझसे संपर्क एक बार ज़रूर करें। अब आगे वीडियो कंटिन्यू देखिए आप सब। फ्रेंड्स, देख रहे हैं अभी यहाँ पे टीवी को मैंने ऑन कर दिया है और अभी इसमें बूट प्रोसेस चालू है। विडजम शेयर जो है आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है, इसमें अभी बूटिंग हो रहा है और बूट होने के बाद अब सेट पूरी तरह से ऑन हो गया है। तो सबसे पहले तो फ्रेंड्स हम पेन ड्राइव अपना खाली कर लेंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे मैं पेन ड्राइव अभी फॉर्मेट करने जा रहा हूँ ताकि इसमें जो कुछ भी रखा था वो सब खाली हो जाए, जिससे कि आपको मैं दिखा सकूँ कि जो हमने emmc recover किया था तो उसमें क्या-क्या आया था, कौन सी कौन सी फाइल आई थी और कितने जीबी की बनी थी। तो इसीलिए मैंने जो है पेन ड्राइव को फॉर्मेट कर दिया ताकि बहुत सारे फोल्डर में आपको कंफ्यूजन ना हो। अब पेन ड्राइव को लैपटॉप से निकाल करके आपके टीवी के USB में लगा देना है और आप देख रहे हैं यहाँ पे टीवी परफेक्ट वर्किंग है, इसमें अभी कोई इशू नहीं है। इसी टीवी का आज emmc recover करेंगे। तो आइए चलते हैं, पहले हम सिक्योर CRT का सेटअप ओपन करते हैं।
सेटअप ओपन करते ही एक डायलॉग बॉक्स आता है, उसमें आपका कंपोर्ट पूछता है। कंपोर्ट पूछता है जिसके ज़रिए आपका प्रोग्रामर लैपटॉप से कनेक्ट होता है, उसका कंपोर्ट कितना है। कंपोर्ट सिक्स जो है मेरा R T eight zero nine F programmer का कंपोर्ट है। कंपोर्ट सिक्स से ही मेरा प्रोग्रामर कनेक्ट होता है। और जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, अभी जो है मैंने बोर्ड को पावर दे दिया है और उसी के वजह से जो है यहाँ पे सीरियल प्रिंट आ गया है। और सीरियल प्रिंट आने के बाद से जो है अभी सेट स्टैंड बाई में है और इस बोर्ड में UART बस ऑफ है, तो UART पे कभी फिर कभी बात करेंगे। फ़िलहाल आपको मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ सेट ऑन होने के बाद का जो प्रिंट आता है वह सब उसमें क्या-क्या होता है। तो अब यहाँ पे मैं आपको जो प्रिंट आया था उसके बारे में जानकारी दे रहा हूँ। जैसे कि यहाँ पे emmc का जो है स्पीड क्या रहता है, उसके बाद emmc की साइज़ क्या है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे emmc की जो साइज़ था वो चार जी बी का है ये, और इसमें हमें three point six three G B दिखा रहा है, शो हो रहा है। और उसके बाद से यहाँ पे आप जो है देख सकते हैं UART का नंबर दिया हुआ है, उसके बाद से बी I S T का नंबर दिया हुआ है। तो इसी तरीके से आप लोग सीरियल प्रिंट अपने बोर्ड का लेकर के काफ़ी कुछ सीख सकते हैं, बोर्ड के बारे में जान सकते हैं कि हमारा बोर्ड में emmc क्या साइज का लगा हुआ है, उसके बाद से जो है बोर्ड में कोई प्रॉब्लम है या नहीं है। तो काफ़ी कुछ मालूमात जो है आपका सीरियल प्रिंट लेने से हो जाता है। और फ्रेंड्स, ये तो सिर्फ डेमो के तौर पे वीडियो है। अगर आपको अच्छे से सिक्योर CRT चलाना है और इसके सभी कमांड जानने हैं तो उसके लिए आप जो है एक बार हमारे सेमिनार में या हमारे Institute में ज़रूर आए और आपको जो है मैक्सिमम जो जानकारी होती है वो आपको हमसे मिलेगा। तो फ्रेंड्स, अब यहाँ पे लैपटॉप का इंटर बटन प्रेस करके हम रखेंगे और बोर्ड का पावर ऑन करेंगे। और बोर्ड का पावर ऑन देते ही हमारा कंसोल में एंट्री हो जाएगा। कंसोल में एंट्री जैसे होता है वैसे ही हमें एम स्टार लिख के आना शुरू हो जाता है। जब आप देख लें एम स्टार लिख के आ गया है तो फिर आप लैपटॉप या कंप्यूटर का इंटर बटन छोड़ दें और उसके बाद से जो है आप जो भी इस सिक्योर CRT के माध्यम से बोर्ड के साथ में करना चाहते हैं वो आप यहाँ कमांड के ज़रिए कर सकते हैं। जैसे कि हम यहाँ पे आज इसकी emmc recovery कर रहे हैं, तो चार जी बी का, अ, फाइल रिकवर करने के लिए जो है चार जी बी की जब emmc रहती है तो जो हम कमांड देते हैं वो E M M C bin space one देते हैं। और उसके बाद से आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा USB फाउंड हो गया है और यहाँ पे जो है आपको emmc recover होते हुए दिखाई दे रहा है। अब फ्रेंड्स, इसमें अब काफ़ी वक्त लगता है। अगर आप चार जी बी की emmc का रिकवर कर रहे हैं तो लगभग आपको चालीस से साठ मिनट भी लग सकता है। फ्रेंड्स, आप घबराए नहीं, ये वीडियो पंद्रह सत्रह मिनट का ही है। मैंने बीच-बीच में स्किप मारा है, पूरा रीड होते हुए आपको नहीं दिखाया इस वीडियो में, तो आपको संयम रखना है। आप प्रोग्रामर को emmc recovery पे स्टार्ट करने के बाद से जो है आप अपना कोई और काम करें। इतना देर बैठ के वेट करके कोई फ़ायदा नहीं है। मैं इसका पूरा तो फॉरवर्ड नहीं करूँगा, लेकिन बीच-बीच में स्किप करते रहूँगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आपको काउंटिंग दिखेगा किस तरीके से यहाँ पे नंबर चल रहा है। अगर आप ध्यान देंगे तो आपको दिखाई देगा। फ्रेंड्स, बहुत सारे कमांड है सिक्योर CRT के, जिसको हम यूज करके एंड्रॉयड स्मार्ट बोर्ड में काफ़ी कुछ कर सकते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं, मैं rt809f programmer के ज़रिए ही सिक्योर CRT चला रहा हूँ। हालांकि इस एप्लीकेशन को आप आर टी एट जीरो नाइन एच के ज़रिए भी चला सकते हैं और ऐप के ज़रिए भी चला सकते हैं। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने काफ़ी स्किप कर दिया क्योंकि बहुत टाइम लगता। जब आपका emmc file recover हो जाएगा उसके बाद आपका एम स्टार लिख के आएगा और जब एम स्टार लिख के आता है और रुक जाता है आपका प्रिंट होना, तो आप पेन ड्राइव को टीवी सेट से बाहर निकाल लें और उसके बाद उसको लैपटॉप में कनेक्ट करें। और लैपटॉप में कनेक्ट करने के बाद आप USB को ओपन करके देख सकते हैं। जैसा कि यहाँ पे देखिए, बूट वन, बूट टू, emmc तीनों ही बिन जो है हमारा पेन ड्राइव में आ गया है। अभी मैं आप सबको इनका साइज दिखाऊंगा कि हमारा बूट वन जो है वो क्या साइज का रिकवर हुआ है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं यह लगभग चार एम बी का होता है, आपका बूट होता है। तो बूट वन जो है हमारा चार एम बी का है। इसी तरीके से हम बूट टू को भी चेक करेंगे। आप प्रॉपर्टी में जाके देख सकते हैं। आप देख सकते हैं बूट टू भी जो है आपका ये भी चार एम बी का ही है। तो हमारा बूट वन, बूट टू चार चार एम बी का ही रहता है। अभी हम emmc चेक करेंगे कि हमने जो रिकवर किया है उसकी साइज क्या है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं Three point six three G B जो हमने सीरियल प्रिंट लिया था, ठीक उतना ही जो है हमारा emmc recover हुआ है। तो फ्रेंड्स, इसी तरह से आपके पास जो भी ओके सेट आता है, बोला तो जो भी आपके पास रिपेयर में आता है सेट, उसको ओके करने के बाद से आप उसका emmc recover कर सकते हैं। आपके पास बड़े प्रोग्रामर नहीं है तो भी कोई दिक्कत नहीं, आप rt809f के ज़रिए आप रिकवर कर सकते हैं। फ्रेंड्स, उसके बाद से जो है आप एक नया फोल्डर बनाएं और जो आपने फाइल रिकवर किया है वो सबको एक फोल्डर में रीनेम न करें, सिर्फ फोल्डर को ही रीनेम करके रखें और सबको boot one boot two user को उसी तरीके से उस फोल्डर के अंदर आप रख दें। जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने एक फोल्डर के अंदर रखा था और उस फोल्डर को ओपन करके मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ कि किस तरह से मैंने रखा था। तो फ्रेंड्स, इसी तरह से आपको भी, अ, जो भी फाइल रिकवर करते हैं उसको सेव करके रखना है। अपना जो भी लोकेशन चाहे वो आप दे सकते हैं अपने लैपटॉप और कंप्यूटर में। और फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो हमारा अच्छा लगता है, अगर इन्फॉर्मेशन अच्छा लगता है जो मैं देता हूँ, और आप लोग अगर मुझे पसंद करते हैं तो इस वीडियो को आप सब इतना ज़्यादा लाइक दीजिए और कमेंट कीजिए जो मुझे देख के खुशी हो। और फिर मैं आगे इससे भी एक से एक बढ़ के वीडियो मैं आप सबके लिए बनाऊं। फ्रेंड्स, आप सब जितना वीडियो को लाइक करते हैं उतना ही ज़्यादा हमें प्रोत्साहन मिलता है आप सबके लिए वीडियो बनाने के लिए। और हम दिल से मेहनत करते हैं और एक वीडियो के पीछे बहुत मेहनत है। देखने में दस मिनट का वीडियो रहता है लेकिन उसके पीछे दस से बारह घंटे का मेहनत होता है। तो आप सब यूँ समझ जाएं कि कितनी मेहनत का काम है, लेकिन फिर भी हम लोग आप लोग से जुड़े हैं तो कुछ ना कुछ आपके लिए इन्फॉर्मेशन नया हम शेयर करते रहते हैं, जिससे कि आने वाले वक्त में आप सबको काफ़ी फ़ायदा हो। तो फ्रेंड्स, आपने देखा कि मैंने पेन ड्राइव से कट करके अभी लैपटॉप के अंदर सेव कर दिया है, जो हमने emmc recovery किया था। तो कुछ इसी तरह से आप सब भी करें। और अगर आप सब L C D L E D T V की ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो zm institute Mumbai में आप लोग आ सकते हैं। यहाँ पे रहने का बहुत ही कम खर्चे में लॉज में व्यवस्था हो जाता है। फ्रेंड्स, बहुत ही कम समय का कोर्स रहता है, आपके ऊपर है आप कितना कोर्स करना चाहते हैं, किन किन चीज़ों में आपको दिक्कत आती है, उसी हिसाब से चार दिन, छः दिन, दस दिन या पंद्रह दिन में आप जो भी सीखना चाहते हैं सीख सकते हैं। Friends, motherboard, power supply, panel या एंड्रॉयड स्मार्ट बोर्ड, जिसकी भी ट्रेनिंग आपको zm institute में मिलेगा वो फुल प्रैक्टिकल के साथ मिलेगा। खास करके अगर आप सॉफ्टवेयर सीखना चाहते हैं तो आप अपना लैपटॉप लेते आएँ और अपने लैपटॉप पे अपने हाथ से प्रैक्टिकल करें। फ्रेंड्स, जब तक आप अपने हाथ से प्रैक्टिकल नहीं करेंगे सॉफ्टवेयर के लिए, तब तक आप कहीं से भी सॉफ्टवेयर सीखें, आप सॉफ्टवेयर आसानी से कर नहीं पाएंगे। ओके, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching friends.